माधव की यात्रा उस घर से शुरू हुई जो वृंदावन में था। माधव पांचवा बेटा था। उसके चार बड़े भाई और दो बहनें थीं। माधव को पढ़ना पसंद नहीं था, इसलिए उसने रसोई में अपनी मां की मदद की और घर का सारा काम किया। उसके भाइयों ने उसे धमकाया और मजे के लिए उसकी पिटाई की। माता-पिता ने उसकी शिकायतों पर कोई ध्यान नहीं दिया। माधव हर रोज कृष्ण मंदिर जाता था और भगवान की स्तुति में गीत गाता था। पंद्रह अगस्त की सुबह माधव ने भगवान श्री कृष्ण और यशोदा का सपना देखा। वह उस सपने में इतना खो गया था कि वह स्कूल के उत्सव के लिए अपने भाइयों के कपड़े इस्त्री करना और जूते पॉलिश करना भूल गया। क्रोधित भाइयों ने उसे जगाया। पिटाई के डर से वह भागा और चलती बस पकड़ ली। बस से बाहर देखने के बाद उसे राहत की अनुभूति हुई। एक जोड़े ने, जिसने उसे गाते हुए सुना था, उसके लिए एक टिकट खरीद दी। उसने एक मंदिर में प्रवेश किया और प्रसाद लिया जो परोसा जा रहा था। अकेले रहने की आजादी और खुशी को महसूस करते हुए वह खाता रहा। पूजा का आयोजन करने वाले जोड़े ने उससे उसके ठिकाने के बारे में पूछा। दंपति निसंतान थे। मंदिर में संतान प्राप्ति की प्रार्थना करने आए थे। जैसे ही उसने उन्हें बताया कि वह एक अनाथ है, वे उसे अपने साथ अपने घर ले गए।